Hello everyone, welcome back to my channel. आज इस वीडियो में हम देखेंगे surds से रिलेटेड क्वेश्चन। तो समटाइम्स आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि हमें पहचानना होता है कि जो दिया गया टर्म है वो surd है कि नहीं, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बट पहला क्वेश्चन बेसिक यही होता है कि हमें आइडेंटिफाई करना है कि दिया गया टर्म surd है या नहीं है। तो इसके लिए आज हम देखेंगे कि क्या बेसिक पॉइंट्स ज़रूरी हैं और क्या डेफिनेशन है, क्या कंडीशन है जिसकी वजह से कोई दिया गया टर्म surd कहलाएगा या नहीं कहलाएगा। ओके, तो हमने मान लिया कि कोई टर्म है जो कि लिखा हुआ है इस तरह से रूट के फॉर्म में। ऑब्वियसली बात है, हम surd की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे रूट के फॉर्म में लिखा हुआ है, जिसमें कि जो नंबर है वो x है और जो इसकी ऑर्डर है इस रूट की उसे हमने a late कर रखा है। Then this term is called surd if there are three necessary conditions. First is, ये जो टर्म लिखा हुआ है x, ये कोई भी पॉजिटिव रैशनल नंबर होना चाहिए। ध्यान रखना है कि ये रैशनल नंबर होगा और I hope कि आपको रैशनल नंबर की डेफिनेशन पता होगी। The number that can be written in the form of a upon b, where a and b are integers and b does not equal to 0। तो जब ये फुलफिल होगा तो उसी को हम क्या कहते हैं, रैशनल नंबर कहते हैं। तो यहाँ पे जो x है वो एक रैशनल पॉजिटिव होना चाहिए, स्पेशली ध्यान रखना है पॉजिटिव रैशनल नंबर होना चाहिए। सेकंड कंडीशन है कि जो ऑर्डर ऑफ रूट है, जहाँ मैंने इसको a लिख रखा है, लेट कर रखा है, उसे एक पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। And integer you know very well कि जितने भी आपके नेचुरल नंबर होते हैं और जो निगेटिव नंबर होंगे और साथ में इंक्लूडिंग जो जीरो होगा वो क्या कहलाएगा, आपका इंटीजर कहलाएगा। आप इसका सेट इस तरह से लिखते हैं, minus infinity to all negative numbers and positive numbers to the infinity and including zero। तो ये इंटीजर्स कहलाते हैं। बट हमें ध्यान रखना है कि हमें केवल क्या लेने हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स ही लेने हैं। Okay, now the third condition is कि ये जो आपको टर्म गिवन है, जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये ऑलवेज हमें सिंप्लीफाई करने पे एक इरेशनल नंबर मिलना चाहिए। It means कि अगर इन तीनों में से कोई भी एक कंडीशन फेल हो गई तो वो दिया गया टर्म surd नहीं कहलाएगा। It means कि ये तीनों ही शर्तें एक साथ फुलफिल होनी चाहिए, तब जाकर कोई टर्म क्या कहलाता है, surd कहलाता है। चलिए इससे कुछ रिलेटेड क्वेश्चन करके देखते हैं और इसे हम कैसे अप्लाई करेंगे ये सीखते हैं। क्वेश्चन गिवन है, which of the following are surds and which are not. तो पहला क्वेश्चन हमें दे रखा है √180। अब इस पर कोई पावर नहीं है तो हम 2 समझते हैं। ये इसका थोड़ा सा बेसिक मैंने आपको अपने एक और वीडियो में जो अभी मैंने अपलोड किया है उसमें बताया है कि किस तरह से हम रूट की वैल्यूज को एक्सपोनेंट फॉर्म में लिखते हैं। अगर आपने नहीं देखा हो तो प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। यहाँ पर सबसे पहले चेक करते हैं कि जो x की जगह पे प्लेस पे वैल्यू है वो कितनी है, 180 है, that is positive rational number. Okay, तो फर्स्ट कंडीशन हमारी फुलफिल हो गई। ए के प्लेस पे it means order of जो रूट था वो 2 लिखा हुआ है, ये पॉजिटिव इंटीजर है, तो सेकंड कंडीशन भी फुलफिल हो गई। अब हम तीसरी कंडीशन चेक करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करके देखेंगे, अगर ये इरेशनल आया तब ये surd कहलाएगा। तो इसके हम फैक्टर करेंगे जो रूट में वैल्यू लिखी हुई है, तो 180 के अगर हम फैक्टर करें 2 9 ज़ा 18, 0, 2 4 ज़ा 8, 2 5 ज़ा 10। अब हम इसको 3 से डिवाइड कर सकते हैं, 3 1 ज़ा 3, 3 5 ज़ा 15, 3 5 ज़ा 15, 5 1 ज़ा 5। तो ये इसके फैक्टर हो गए हैं। 2 2 की पावर 2 मीन्स 2 2 टाइम्स है यहाँ पे, 3 की पावर 2 एंड 5, 5 यहाँ पे एक ही बार है। अब जो ऑर्डर रूट लिखी होती है, अगर उसी पावर में आपको ये रूट के अंदर वैल्यू मिल जाए तो उस टर्म को हम बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर 2 की पावर 2 है तो हम 2 को रूट के बाहर लिख सकते हैं, 3 की पावर भी 2 है तो 3 को भी हम बाहर लिख सकते हैं, बट 5 की पावर 2 नहीं है तो इसको हम रूट के अंदर लिखेंगे। सिंप्लीफाई करेंगे, 2 3 6 √5। रूट वाला नंबर जब भी किसी नंबर के साथ सम में या सब्ट्रैक्शंस में या मल्टीप्लिकेशन में या फिर डिवीजन के फॉर्म में लिखा होता है तो वो ऑलवेज उस पूरे टर्म को क्या करता है, इरेशनल कर देता है। तो it means कि ये 6 तो हमारा रैशनल है, बट √5 इसके साथ जो मल्टीप्लिकेशन में है वो इरेशनल नंबर है, तो ये पूरा ही टर्म अब इरेशनल कहलाता है। तीसरी कंडीशन यही थी कि ये टर्म सिंप्लीफाई करने पे इरेशनल आना चाहिए, जो कि फुलफिल हो गई है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि it is a surd, ये एक surds है। सेकंड क्वेश्चन जिसमें आपको √64 दे रखा है एंड ऑर्डर इसकी 3 है रूट की। तो सबसे पहले चेक किया कि ये क्या है, पॉजिटिव, जो रूट के अंदर वैल्यू है वो पॉजिटिव रेशनल है, जो ऑर्डर है वो एक पॉजिटिव इंटीजर है। तो तीसरी कंडीशन चेक करते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे। 64 को अगर हम फैक्टर करें, 4 चौको 16 चौको 64, हमें पता है कि ये 4 का क्यूब होता है, तो 4 गुणे 4 गुणे 4 और यहाँ पर ऑर्डर 3 है, 4 की घात 3। अब देखिए ऑर्डर रूट की और इस पर जो पावर लगी है वो भी दोनों सेम है, तो हम 4 को बाहर देख सकते हैं। अब ये नंबर क्या है, रेशनल है, इरेशनल नहीं है, जबकि तीसरी शर्त ये थी कि सिंप्लीफाई करने पे ये इरेशनल आना चाहिए था। It means ये एक surds नहीं है। तीसरा क्वेश्चन चेक करते हैं सबसे पहले कि रूट के अंदर जो वैल्यू है वो पॉजिटिव रैशनल नंबर है या नहीं है। तो ये यहीं पर फेल हो गया because यहाँ पर -125 is not positive rational number, negative है, ये पॉजिटिव रैशनल नहीं है। सो ये इसका आंसर क्या होगा, it is not a surd. मैंने आपसे बताया था कि अगर एक भी कंडीशन फेल हो गई है तो दूसरी कंडीशन हमें चेक करने की जरूरत नहीं है। तो पहली कंडीशन फेल है, हम दूसरी जो दो बची हुई हैं उनको हम चेक नहीं कर रहे हैं। It is not a surd. Next question है, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमें प्रोडक्ट के फॉर्म में दो टर्म दिए हुए हैं। देख रहे हैं कि यहाँ पे आपको दो टर्म दिए गए हैं प्रोडक्ट के फॉर्म में। तो अलग अलग अगर आप चेक करेंगे तो ये पॉजिटिव रेशनल है, ये पॉजिटिव इंटीजर है, यहाँ पे भी पॉजिटिव रेशनल और ऑर्डर जो है वो पॉजिटिव इंटीजर है। तो ऐसे तो दो कंडीशन इसकी फुलफिल हो रही है, बट सिंप्लीफाई करके हम एक बार चेक करेंगे। ऑर्डर 3 है, 25 का फैक्टर करें तो 5 मल्टीप्लाई 5, ये जो सिंबल लगा हुआ है ये मल्टीप्लिकेशन का है। 40 के अगर हम फैक्टर करें तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 2 मल्टीप्लाई 2 multiply 2 multiply 5, factor करके आप चेक कर सकते हैं। अब हम देख रहे हैं कि दोनों की जो ऑर्डर है रूट वो सेम है, तो हम एक बार ही रूट लगाकर इन सभी प्रोडक्ट को लिख लेंगे। 5 multiply 5 multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 5। Power के फॉर्म में लिख लेते हैं सबको। तो 5 की पावर कितनी है, 1 2 एंड 3, एंड सेम 2 की पावर कितनी है, 3 है। और मैंने आपको बताया कि अगर जो अंदर नंबर लिखा है उसकी पावर और रूट की जो ऑर्डर है वो सेम होगा, तो ये टर्म को हम बाहर लिख लेते हैं। तो 5 मल्टीप्लाई 2 एंड 5 2 10, और ये एक रैशनल नंबर है। शर्त ये थी कि इसे एक इरेशनल होना चाहिए था, तो it means कि ये surds नहीं है, it is not a surd. Next question देखते ही हम पहचान गए कि पाई, we know that कि पाई ये क्या है, इरेशनल नंबर है। और शर्त ये थी कि ये जो अंदर नंबर लिखा होगा रूट के वो एक रेशनल होना चाहिए, सिंप्लीफाई करने पर इरेशनल आना चाहिए, because pi is an irrational, so it is not a surd. Last question जिसमें आपको दे रखा है √3 प्लस √2, तो हम देख रहे हैं कि रूट के अंदर जो वैल्यू है x के प्लेस पे वो क्या है, 3 प्लस √2 है। और अभी मैंने आपको बताया कि जब इरेशनल नंबर किसी भी नंबर के साथ, चाहे वो दूसरा टर्म रेशनल हो या इरेशनल हो, उसके साथ आ जाएगा एडिशन के फॉर्म में, सब्ट्रैक्शन के फॉर्म में, मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन, तो वो कंप्लीट टर्म को क्या करता है, इरेशनल करता है। It means कि 3 प्लस √2 यहाँ पर क्या है, एक इरेशनल है, जो कि पहली कंडीशन को फुलफिल नहीं करता है। So the given term is not surd. I hope you like this video. If you like, please do like, share and subscribe.